नियुंतम समर्थन मूल मंडी में हुई खरीद के बीज भारी अंतर स्वामी नाथन कमिशन की सिपारिस लागू कराने आधी को लेकर डाक्टर सुनीलम पहुचे किसी उपज मंडी रीवा में हुए धर्नप दरसन में सामिल सरकार ने जूट बोला था रभी और खरीब की फसलों के लिए नियुंतम समर्थन देने की घूसना की थी लेकिन अखिल भारती किसान संगर समित ने वित्त मंत्री के जूट का परदाफास किया था तब वित्त मंत्री ने कहा था वो आंसिक लागत की बात कर रहे थे ना कि C2 प्लस 50% की किसान नेताओं का कहना है चना और मसूर दोनों ही नियुंतम समर्थन मूल से कम पर बिक रहे हैं किसानों की मांग है कि सरकार डेर गुना समर्थन मूल तैकरने की स्वामी नाथन कमिशन की सिपारिस तता 2014 में किसानों के हित्मे किये गए वादे ततकाल प्रभाव से लागू करे इस बारे में जनान लोलन के राष्टी समन्नक संयोजक किसान संगर समित के कारकार्णी अदच पूरुबिदार डाक्टर सुनिलम ने रिवा दर्सन को बताया जिफरी देगा, एक लाख रोपे का जुर्माना, दूसरी बार दो लाख का जुर्माना, तीसरी बार उसका लाइसेंस कैंसल उसका किया जाएगा और उसको पर अपाधिक मुकंदमा चलाए जाएगा मतलब यह नहीं होगा कि जो हमारे मुकंदमी कहना है कि पचास परसेंट आप जमा कर दो तो आपका भ्यार मात होगा हमारा कहना यह है कि आपने घोटी समर्थन मूले हमको आज़ादी के बाद आज तक सही दिया नहीं है, इसलिए हम कज़दार है